तो दोस्तों यदि आपने अपने YouTube channel पर एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिए हैं और आप YouTube के अवार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और आपको बिल्कुल भी नहीं पता है कि YouTube award यानी सिल्वर बटन के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, तो आप ठीक जगह आए हो, क्योंकि आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही जानकारी देने वाला हूं कि एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद silver play button के लिए कैसे अपन अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करते समय आपको किन किन बातों में ध्यान रखना है, डिटेल के साथ बताऊंगा, मेरे साथ है वो आप बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों एक लाख सब्सक्राइबर पूरे होने पर सबसे पहले तो आपको इस technical nunia ji की तरफ से बहुत बहुत बधाई। अब मैं आपको पूरी जो डिटेल है आपको पीसी की स्क्रीन पर ले जाकर दिखाता हूं, प्रोसेस आपको बताता हूं कि किस तरह से आपको ये अप्लाई करना है।
तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूं पीसी की स्क्रीन पर। यहां से अपन silver play button के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने चैनल के वाईटी स्टूडियो के डैशबोर्ड में आ जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पे हमारे एक सब्सक्राइबर हैं जिनके चैनल पे एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, यानी ये silver play button के लिए एलिजिबल हो चुके हैं और आपने भी एक लाख सब्सक्राइबर को कंप्लीट कर लिया। जब एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पे अपने चैनल के वाईटी स्टूडियो के डैशबोर्ड में यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन वो दिखाई देगा। हालांकि फिलहाल वो नोटिफिकेशन यहाँ पर तो नहीं दिखाई दे रहा है। अगर आपके सामने भी ये समस्या आ रही है तो आपको टेंशन नहीं लेनी, आपको मैं दूसरा तरीका बताऊंगा कि आप किस तरह से वो अप्लाई है वो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए दूसरा तरीका ये है कि आपके पास यहाँ पे silver play button के लिए यहाँ पे एक मेल आई होगी यूट्यूब की तरफ से। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए ये यूट्यूब की तरफ से ये मेल आई हुई है, redeem your YouTube creator award. ठीक है, इस तरह की आपके पास भी मेल आ चुकी होगी। इस मेल को आपको यहाँ से ओपन कर लेना है और मेल को ओपन करने के बाद देखिए दोस्तों आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा और यहाँ पे देखिए आपको एक लिंक है वो दिखाई देगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिंक आपको दिखाई देगा, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है और नीचे यहाँ पे देखिए कोड है, इस कोड को फ्रेंड्स आपको कॉपी कर लेना है। ठीक है, इसको कॉपी कर लेना है क्योंकि आगे इसकी जरूरत है वो पड़ने वाली। इस लिंक पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह का एक नया पेज ओपन हो जाएगा, इस तरह का इंटरफेस है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब यहाँ पे सबसे नीचे जो कोड हमने कॉपी किया है उस कोड को यहाँ पे लाके आपको पेस्ट कर देना है। अब जैसे इसको पेस्ट करेंगे, पेस्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए रेडम अवार्ड है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो इसकी जो नेक्स्ट स्टेप है वो आ जाएगी। नेक्स्ट स्टेप आने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस है वो दिखाई देगा और यहाँ पे देखिए राइट साइड में टॉप के ऊपर यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने चैनल का नाम है वो लिख देना। जो भी आपके चैनल का नाम है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। और एक जानकारी आपको देना चाहूंगा, यहाँ पर आप अपने चैनल का नाम भी दे सकते हो, आप अपना खुद का पर्सनल नाम है वो भी दे सकते हो। यानी ये जो youtube award है इसके ऊपर क्या नाम है वो प्रिंट होके आना चाहिए, वो नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। आप अपने चैनल का भी नाम लिख सकते हो या फिर और कोई दूसरा वो लिख सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे चैनल का नाम है वो लिख देता हूँ। ठीक है, ये चैनल का नाम मैंने लिख दिया।
इसके बाद यहाँ पे नीचे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा अप्रूव एंड चेकआउट, ठीक है। पहले ये देखेगा कि ये जो नाम है वो पहले से किसी ने ले तो नहीं लिया है, तो ये पहले अप्रूव करेगा। और यहाँ पे अप्रूव करने के बाद यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टेप है वो कुछ इस तरह से आपके सामने वो आ जाएगी। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपके सामने दो स्टेप होगी, दोनों को ही आपको यहाँ पे कंप्लीट करना है। और सबसे पहले यहाँ पे देखिए शिपिंग एड्रेस आ रहा है और यहाँ पे आपकी जो मेल आईडी है वो पूछ रहा है, ठीक है। वो मेल आईडी आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो चलिए मैंने यहाँ पे मेल आईडी है वो डाल दी है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे आपसे एड्रेस है वो पूछा जाएगा, यानी आप अपना ये silver play button है वो किस एड्रेस पर आप मंगवाना चाहते हैं वो अपना पूरा एड्रेस है आप यहाँ पे वो डाल दीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक बार एड्रेस है वो डाल देता हूँ। अपना एड्रेस फिल करने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। लेकिन एक चीज और आपको बताना चाहूंगा, देखिए कुछ कॉलम ऐसे हैं यहाँ पे जिसको आप खाली भी है वो छोड़ सकते हो। जैसे एक तो ये वेट नंबर है, इसको आप खाली छोड़ सकते हो। एक कंपनी नेम है उसको भी आप खाली है वो छोड़ सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। शर्त इतनी है कि आप अपना जो डिलीवरी एड्रेस है वो एकदम सही भरें, ठीक है। चलिए फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे अगली स्टेप आपके सामने आ जाएगी और यहाँ पे जो आपने एड्रेस भरा है तो वो एड्रेस देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देगा। इसको एक बार आप सही तरीके से वो देख लीजिएगा कि इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर किसी प्रकार की दिक्कत है तो आप इसे एडिट कर सकते हैं। और एडिट करने के लिए देखिए नीचे आपको यहाँ पे पेंसिल का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप इसे एडिट कर सकते हैं। मैं फिलहाल इसको एडिट है वो नहीं करूंगा। यहाँ पे आपका एड्रेस है वो दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए फिर आपको यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर दोगे, इसके बाद दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे दिखाई देगा thank you for your order, यानी आपने अपने silver play button के लिए ऑर्डर है वो कर दिया है। और यहाँ पे देखिए एक ट्रैक आईडी या ऑर्डर नंबर आपको दिखाई देंगे, इसको आपको संभाल के अपने पास है वो रख लेना है। इससे आप अपने ये जो silver play button है इसको आप ट्रैक कर पाओगे कि आपका ये जो अवार्ड है, ये जो प्ले बटन है कहाँ तक पहुंच गया है। तो इस ऑर्डर नंबर को आप फ्यूचर के लिए सुरक्षित है वो रख लेना, ठीक है। बस यही प्रोसेस है दोस्तों, इसी तरह से आपको अपने silver play button के लिए ऑर्डर करना है। और कुछ समय बाद देखिए यहाँ पे शिपिंग एड्रेस में थोड़ा टाइम लग सकता है, 15-20 दिन, महीना भर भी लग सकता है, तो आपको वेट करना है। अगर एक महीने के बाद भी नहीं पहुंचता है तो फिर आप इस नंबर से ट्रैक कर सकते हो या फिर यूट्यूब टीम से वो बात कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं वापस कैमरे की तरफ।
तो दोस्तों इस प्रकार से अपन YouTube silver play button के लिए अप्लाई है वो कर सकते हैं, शायद आप समझ गए होंगे। इसके अलावा यदि आपकी और भी कोई क्वेरी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर भी प्ले बटन के बारे में जानकारी वो ले सकते हो। अगर दोस्तों वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।